नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है इस नए वीडियो पर दोस्तों इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो हमने एक माइक खरीदा था मावनो का AUA04 सायद है उसका मॉडल नमबर है जो मैं आपको दिखा देता हूँ कि लिखने में कुछ किस तरीके का है कुछ दिखने में कुछ इस तरीके का है इसका जो मॉडल नमबर है मावनो AUA04 प्लस है और इसका जो माइक है मैं आपको अभी जो है इसका साउंड रिकॉर्ड करके आपको बताने वाला हूँ वह भी लैप्टॉप पे कंप्यूटर पे कि इसका साउंड जो है कैसे आता है इसके साथ कुछ तरीके का सावाल मिल जाता है पिछली वीडियो पर इसके बारे में बताया था लेकिन इसमें हमने रिकॉर्ड करके नहीं देखा था कि इसका आडियो क्वालिटी होता है कैसे होता है तो अभी मैं जो आडियो रिकॉर्ड करते हैं उसी सौप्टर के अंतरगत करते हैं तो चली अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं तो मैं आपको जो है बैक केमरे से दिखाता हूं कि माइक दिखने में कैसा है और मैं इसको पुरा जो है चालू करके देखता हूं देखि एक माइक दिखने में कुछ तरीके का है, और इसमें मैंने एक स्टेंड लगाया हुआ है, अभी मैं स्टेंड को जो है, यहां पर रखता हूँ और इसमें मैं Adocity को जो है इंस्टॉल करता हूँ तो अभी मैं जो है इस फोन से ही तो रिकॉर्ड करूंगा लेकिन audio जो रिकॉर्ड होगी वो इस माइक से होगी ठीक है ना आप फिर से एक बार मैं आपको पता देता हूँ वीडियो आपको मोबाइल से दिखेगा आडियो अभी जो है इससे रिकॉर्ड होगा ठीक है तो मैं अभी इसको पहले स्टार्ट कर लेता हूँ तो चली अभी यह माइक है और यह है एडो सिटी सॉप्ट है इसको मैं जो है ओपन कर लेता हूँ ठीक है ना ओपन करने के बाद अभी अब जो आडियो आईगी यह माउनो के माइक साईगी तो मैं यहां से सीधे जो हैसे चालू पर लेता हूँ तो नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारी इस नए वीडियो पर दोस्तो इस वीडियो पर आप बताईए कि मैंने जो है माउनो का एईउस जिरो फोर का मैं यूज़ कर रहा हूँ और बाहर जो मैं जहां पर बैठा हूँ वहाँ पे बहु ज़्यादा ट्राफिक ह फिर भी जो है आवाज की quality कैसी आ रही है मुझे आ बताईए मैंने लगबivamente इतना distance मैंने रखा है देख सकते हैं इतना मैंने distance रखा है अभी मैं जो है पास में तोड़ा सा पास में distance जाता हूं तो देख सकते हैं जैसे मैं पास में जाऊंगा इसकी लखीरे जो हैं उठने लगेंगी तो देख सकते हैं यह जो लखीरे हैं यह कितनी ज्यादा उठ रही है और यह सबसे बैस्ट जो है आडियो कॉलिटी software है जो audio record करने के लिए अभी बाहर से जो है गाड़ी जा रही है उसका भी देखते हैं कि आवाज capture होता है क्या तो यह देखिए बाहर से एक मतलब गाड़ी आ गई है उसका भी आवाज record हुआ है कि आप मुझे बताइए और देख सकते हैं कैसे यह लकीरे उठ रही है और इससे हम एक broadcast भी त्यार कर सकते हैं इस माइक के द्वारा और इसमें हमारा एक music channel है जिसके माध्यम से इसके माध्यम लाने के लिए हमने जो है इस माइक का खरीदा है तो मैं आपको उस channel पर जाके भी आपको इस वीडियो पर दिखाता हूं तो अभी मैं इसे जो है पुस्ट कर देता हूं तो दोस्तों अभी मैंने जो है internet connection on कर लिया है और यहां पर मैं जो है browser पर चले जाता हूं ब्राउजर पर जाने के बाद हम यह की youtube channel पर आ जाते हैं और जैसे कि अभी यह वीडियो डलने वाली है यह हमारे channel पर डलने वाली है और अभी हमने जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमने एक channel बनाया है इस नाम से चेनल तो अभी मैं आपको एक सौंग सुना के दिखाने वाला हूं कि सौंग का जो क्वालिटी है वो कैसे आता है फुष्पा का सौंग यह अच्छा भी हम देखते हैं कि लकीरे उठ रही है नहीं उठ रही है देखिए अभी मैं रिकॉर्ड नहीं कर रहा हूं यह म्यूजिक का साउंड ले रहा है अब यह यूटूब का कि लेखिए मैं रहा है तो दोस्तों अभी मैं जो है म्यूजी को आफ कर दिया है और अभी मैं माइक के एकदम पास में हूँ तो मुझे लगता है कि आवाज जो है बहुत ज़्यादा फट रही होंगी तो चलिए अभी ये वीडियो को स्टॉप करते हैं अभी ये जो रिकॉर्ड हो रहा है ये मोबाइल फोन के आडियो से हो रहा है तो देख सकते हैं मैंने जब मैं माइक के एकदम पास में गया था तो जो लकीरे हैं ये क्या हो गई थी कि बहुत ज़्यादा उड़ गई थी तो इस वज़े से यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि आडियो जो है फटा होगा ठीक है तो अभी हम वीडियो को स्टॉप करते हैं और पूरा सुनकर देखते हैं और क्या एक्सपीरेंस रहता है अब मुझे कमेट सेक्सर में जरू बताएगा और अगर हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएगा ताकि कि आपको नए वीडियो की नोटोपे के सना आपको मिलते रहेंगे जाहिन बंदे मात्रा